नमस्कार तो ड्रीम स्टार्ट तो मिल चुका है indianfootballteam को, क्योंकि हमने Kuwait को हरा दिया है एक जीरो से। तो हर बार हम ये सोचते थे कि वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन में पहला मैच तो जीते, तो फाइनली जीत गए। और एक और चीज हमने तोड़ी है, हमारा अवे रिकॉर्ड जो बहुत बेकार चल रहा था अवे मैचेस, है ना, काफी जो चीजें चल रही थी कि अवे मैच में हम जीत नहीं पा रहे, अवे मैच बहुत बेकार चल रहा है, अवे मैच भी जीत लिया हमने। तो बहुत ही दो पॉजिटिव चीजें कि FIFA World Cup qualification का पहला मैच हमने जीता है एंड अवे मैच भी जीता है। तो पहले तो इस चीज के लिए खुशी मना लीजिए, क्योंकि आगे हम और भी बातें करने वाले हैं। तो देखिए, ग्रुप में Kuwait को हराने से हम एकदम टॉप पे नहीं गए हैं, क्योंकि कतर ने अफगानिस्तान को काफी लंबे गोल मार्जिन से हराया है, इसलिए हम सेकंड पे है। लेकिन स्टिल भाई तीन तीन पॉइंट हम शेयर कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब अगले गेम में देख लेंगे कतर को, उसकी बात हम करेंगे बाद में। अभी हम करेंगे Kuwait वर्सेस india की बात। तो इस मैच में दोनों ही चीजें पॉजिटिव भी है, नेगेटिव भी है। तो हमको हमारे गेम प्ले को बिल्कुल देखना है भाई, क्योंकि हमको कतर जैसी टीम को भी फेस करना है। तो जो नेगेटिव चीजें हमारी हुई है, जिसमें हमने लैक करा है, वहां पे हमको वर्क करना है, इसलिए उन चीजों के ऊपर भी बात करना है। कुछ पॉजिटिव चीजें हमको देखने को मिली है, उसकी हमको तारीफ करना है, ताकि टीम का कॉन्फिडेंस जो बढ़ा रहा है कि हाँ वहां पे तो हम अच्छे ही हैं, लेकिन जो वीक पॉइंट्स है वहां पे हमको अच्छा करना है। तो देखिए गोल बहुत अच्छा हुआ, गोल मतलब नो डाउट बहुत अच्छा गोल हुआ। अब देखिए हम सबसे पहले थोड़ी सी पॉजिटिव चीजों की बात करते हैं। सबसे पहली बात कि भाई इस गेम में हमारी जो अप्रोच थी वो बहुत सही थी, डिफेंसिव माइंडसेट बिल्कुल नहीं था, एक पॉजिटिव गेम प्ले हमने किया है, ये मैं बिल्कुल कह सकता हूं। तो इस बात की तो मैं दाद देना चाहूंगा कि अवे मैच खेला, Kuwait से खेला, पॉजिटिव गेम प्ले है। दूसरा, फिटनेस लेवल के मामले में इस मैच में आपको ज्यादा खराब चीजें नहीं दिखी होगी। आपने अक्सर देखा है फर्स्ट हाफ में हमारा फिटनेस लेवल एकदम टॉप पे रहता है, सेकंड हाफ में हमारा फिटनेस लेवल जो है एकदम डाउन चला जाता है। इस मैच में वो चीज आपको मेरे ख्याल में नहीं दिखी होगी, because अभी isl भी चल रहा है, तो प्लेयर्स का जो फिटनेस लेवल है वो अच्छा चल रहा है, ये एक चीज हो सकती है। तो फिटनेस वाइज हमारे प्लेयर्स ने आखिरी तक पूरे एफर्ट डाले हैं, पूरे प्लेयर्स ने रन बनाए हैं, कोई दिक्कत नहीं दिखी। फिटनेस साइड भी एक पॉजिटिव संकेत कि बहुत अच्छा काम किया है। इसके बाद मैं डिफेंस की तारीफ करना चाहूंगा कि हमने डिफेंस अच्छा करा। देखिए फर्स्ट हाफ में तो हमने काफी अच्छा डिफेंस करा, मतलब भाई Kuwait को हमने अटैक क्रिएट करने ही नहीं दिए। और मिड की भी तारीफ उतनी करना चाहूंगा। अपुया के बारे में जो सोच रहे थे हम कि अपुया सीडीएम के रूप में खेलेंगे तो क्या हमको मिलेगा, वो चीज आपको देखने को मिली है। अपुया वहां पे डटे रहे, डटे रहे भाई, वहां से गैप्स बनने नहीं दिए, वहां से डायरेक्टली आपने देखा मिड से अटैक नहीं बनाने दिए Kuwait को। तो सुरेश की जैसे सुरेश तो काफी फ्री खेल रहे थे, काफी अब भी जा रहे थे, लेकिन अपुया ने अपनी जो प्लेस है, अपनी पोजीशन वो छोड़ी नहीं है। तो सीडीएम्स की भी तारीफ और डिफेंडर्स की भी तारीफ मैं करना चाहूंगा कि बहुत ही अच्छी डिफेंस करी है। साइड में विंग्स पे देख सकते थे Kuwait के प्लेयर्स भाई रन बना भी रहे थे, लेकिन हमारे जो साइड बैक्स थे उन्होंने बिल्कुल उनका आउटक्लास किया है। और हमारे गोलकीपर संधू पाजी को ज्यादा दिक्कतें हुई नहीं इस मैच में, उतनी ज्यादा ना उतने अच्छे कोई शॉट्स आए ना उतने अच्छे उनके कोई बिल्डअप बने, तो ज्यादा दिक्कतें गुरप्रीत पाजी को तो हुई नहीं।
अब हम बात करते हैं कुछ नेगेटिव या बैड चीजों की जो indianfootballteam की देखने को मिली है, जो कतर जैसी टीम्स के अगेंस्ट जब हम खेलेंगे तो हम उन चीजों को भाई देखना पड़ेगा हमको, बिकॉज अगर हमको इस वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन में हमारा जो टारगेट है कि हम थर्ड राउंड तक एटलीस्ट पहुंचे, अगर वो अचीव करना है तो हमको हमारी जो वीकनेसेस है उनके ऊपर ध्यान तो देना ही पड़ेगा। तो चलिए हम थोड़ी सी हमको इस मैच में जो बैड चीजें हमको देखने को मिली है आ, मेरे ओपिनियन में मैं आपको बताना चाहूंगा, फिर बाद में आप कमेंट में जो है उसके ऊपर आप आपका विचार या थॉट जो भी रहेगा आप लिख के बताइएगा। तो सबसे बड़ी दिक्कत मुझे ये लगी है कि हम बहुत ज्यादा बैक पासेस कर रहे हैं। अब बैक पासेस क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम क्विक रिलीज नहीं कर रहे बॉल को, हम बहुत ज्यादा टाइम ले रहे हैं भाई। ये मतलब यहाँ पे स्पीड इंटेंस गेम है, यहाँ पे आपको वन टच टू टच बहुत जल्दी रिलीज करना पड़ेगा बॉल। अब हम जल्दी बॉल रिलीज नहीं करते, जल्दी हमारी ना प्लेयर्स जो है पोजीशन स्विच नहीं कर रहे, इसकी वजह से क्या हो रहा है, हमको बैक पास पे जाना पड़ रहा है। बैक पास की वजह से थोड़ा सा डर आता है। जैसे आपने देखा संदेश झिंगन ने एक बैक पास किया था, थोड़ा सा लूज कर दिया था, वहां पे गुरप्रीत संधू को आगे आके फिर वो क्लियर करना पड़ा था। तो भाई ये लीग नहीं चल रही, यहाँ पर वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन चल रहा है, तो हमको यहाँ पर जो है बहुत क्विक खेलना पड़ेगा। क्विक जितना गेम हम क्विक करेंगे उतना हमारा गेम और फ्री होगा और हमारा कॉन्फिडेंस भी इंक्रीज होगा। इसके बाद दूसरी बात है कि जब हम बॉल विन कर रहे हैं, एक तो अच्छी बात है कि भाई हम बॉल जल्दी विन कर पा रहे थे, ये एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि Kuwait जब भी हम पे अटैक बनाने के लिए आ रहा था हम बॉल विन कर पा रहे थे, तो बॉल हमारे पास आ तो रही थी लेकिन हम बहुत जल्दी बॉल लूज कर रहे हैं। तो ये भी एक चिंता का विषय है कि अगर हम इतना जल्दी बॉल लूज करेंगे तो आप अच्छी टीम्स के अगेंस्ट सोचिए कितना अच्छा ट्रांजिशन मूवमेंट बनाएगी। क्योंकि अब देखिए इतना इजी, मतलब एमेचर प्ले हो जाता है कभी कभी, इतना इजीली बॉल दे देते हम है ना अपोनेंट को कि भाई वो सोच ही नहीं सकते ये कैसे दे दिया। तो ये चीजें भी, ये बहुत बड़ी मिस्टेक है एक्चुअली में। यहां पर Kuwait उस चीज का फायदा उठा नहीं पाई, अच्छा ट्रांजिशन नहीं बना पाई, इसलिए हम बच गए। अदरवाइज आप सोचिए अच्छी टीम रही जिसके अंदर बहुत अच्छे अटैकर्स रहेंगे, तो ऐसे अगर हम मिस पास करेंगे, मान लीजिए पीछे दो ही डिफेंडर बचे, उनके तीन अटैकर्स हो गए, मिस पास कर दिया, भाई वो घुस जाएंगे, गोल मार देंगे। तो इस चीज के ऊपर भी हमको ध्यान देना पड़ेगा। इसके अलावा एक और चीज मैंने क्या देखी कि अटैक में हम हर टाइम शायद छेत्री को ही तलाशते हैं, छेत्री को ही तलाशते हैं, और जैसे आगे बॉल्स निकल भी रही है तो हमारे जो विंगर्स हैं वो क्रॉस नहीं कर पा रहे। तो ये चीज की भी कमी दिख रही है, बिकॉज क्रॉसेस यार सबसे बेस्ट चीज होती है, बिकॉज क्रॉसेस जो होते हैं अनप्रेडिक्टेबल होते हैं, तो वो चीज है। और देखिए जिस तरीके से कॉर्नर्स का हमने उपयोग भी नहीं करवाया, वैसे हालांकि काफी कम कॉर्नर्स मिले, लेकिन भाई देखो हमको सेट पीसेस जो होती है ना वो कम ही होती है, लेकिन वही सबसे ज्यादा अच्छे बेटर ऑप्शंस हमारे लिए होते हैं ऐसी Kuwait जैसी टीम्स के अगेंस्ट। और देखिए इस मैच में एक बिल्कुल होप थी स्टार्टिंग से ही, जिस तरीके से गेम प्ले कर रही थी हमारी टीम कि यार जीतना तो चाहिए, जीतना तो बनता है, और एट द एंड हम जीते, वो सबसे अच्छी बात। लेकिन फिर भी पॉजिटिव गेम प्ले तो india ने किया है। और देखिए कई जो हमारे फैंस है राहुल भेके को बोल रहे थे एंड जो है प्लेयर्स है, देखिए एक बात मैं बिल्कुल एग्री करूंगा कि डिफेंसिव साइड संदेश झिंगन काफी स्लो नजर आते हैं, ठीक है, वो चीज दिख रही है। तो अनवर अली के साथ जब वो खेलते हैं ना तो मुझे ऐसा कहीं ना कहीं लगता है कि थोड़ा सपोर्ट उनको बहुत अच्छा मिल जाता है। तो वो क्या, वो डायरेक्ट क्लियरेंस पे जाते हैं, अनवर थोड़ा सा बॉल प्लेइंग कर लेते हैं। हालाँकि राहुल भेके ने इस मैच में भाई गलती नहीं करी, इसके लिए तो बिल्कुल बोलना पड़ेगा, गलती तो उनके साइड से नहीं हुई, डिफेंस अच्छी करी। Overall game play was good, मैं ये कह सकता हूँ। ऐसा नहीं बोल सकते एकदम बेकार गेम प्ले किया, लेकिन हाँ जरूर बोल सकते हैं कि काफी चीजें है जिनके ऊपर वर्क किया जाना चाहिए ही, क्योंकि हमको अगर आगे तक निकलना है ना, अच्छा इस पूरे वर्ल्ड कप क्वालिफिकेशन में करना है, बिकॉज आप बोलेंगे कि अफगानिस्तान जैसी टीम, तो अफगानिस्तान जैसी टीम भी भाई टफ कंपटीशन देती है, तो हमको जो हमारी वीकनेसेस है उनके ऊपर वर्क बिल्कुल करना पड़ेगा। देखिए हम पॉजिटिव चीज जो है हमारी वो तो बिल्कुल नो डाउट बहुत अच्छा किया हमने, लेकिन जो अपोनेंट्स है वो भी हमको एनालाइज कर ही रहे होंगे कि Kuwait के अगेंस्ट india ने क्या कर रहा, अभी कतर भी देख ही रहा होगा। तो वही जो चीजें हैं मैं चाहता हूँ ईगो स्टिमिच जो है डेफिनेटली इन चीजों के ऊपर देखेंगे। और देखिए छांगटे वाला जो सब्सटीट्यूशन था वो कितना राइट टाइमिंग आप कह सकते हैं कि वहां से वो महेश निकले, छांगटे आए और उन्हीं का असिस्ट मिलता है। और मनवीर ने जो स्कोर किया है भाई, मतलब उनके करियर में उन्होंने india टीम के लिए इससे अच्छा स्कोर तो नहीं किया, मतलब इतना सही वहां पे उनका रन, वो रन की वजह से स्कोर हुआ भाई, मगर वो पूरा एफर्ट वाला रन नहीं करते ना, वो बॉल डिफेंडर के पास चली जाती, लेकिन पीछे से रन मारकर उन्होंने गोल किया, बहुत मजा आ गया। मतलब मनवीर सिंह को हमेशा ट्रोल ही किया जाता है, क्रिटिसाइज ही किया जाता है, लेकिन यहां पर सबने मनवीर सिंह की तारीफ करी है, बहुत अच्छी बात है। तो ये हमारे प्लेयर्स का कॉन्फिडेंस ये बढ़ाएगा। बाकी आप इस मैच के लिए क्या कहना चाहेंगे? बहुत ही अच्छी शुरुआत, dream start for Indian football team in FIFA World Cup qualification, और इससे अच्छी शुरुआत कुछ हो नहीं सकती। और जो चीजें मैंने कही कि जिनके ऊपर हमको वर्क करना है, डेफिनेटली हम वर्क करेंगे। तो आपको इस मैच में क्या लगा, जो भी आप इस मैच को लेकर कहना चाहें, आपके जो भी थॉट्स हैं आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। इंडिविजुअल प्लेयर्स की भी आप तारीफ करना चाहें, मैंने ज्यादा इंडिविजुअल प्लेयर्स के ऊपर नहीं बोला, हालांकि देखिए टीम वर्क की वजह से रिजल्ट मिला है, इसलिए मैं सबकी ही तारीफ करूंगा कि all players played very well, इसी की वजह से हमको विन मिला है। तो बाकी आप अगर किसी प्लेयर के इंडिविजुअल परफॉर्मेंस को लेकर कुछ कहना चाहें या टीम परफॉर्मेंस को लेकर या क्या वीकनेस या स्ट्रेंथ जो भी आपको लगी है, आप जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए, आपको और कुछ अच्छा अच्छा देखने को मिल सकता है शायद, ठीक है। तो आपके थॉट्स आप लिखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।